Assalam-o-alikum viewer, welcome back to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करते हैं multiple Extraction. इनसे पहले वीडियो में हमने जो टाइप ऑफ Solvent extraction था उसको डिस्कस किया था, जिसके फोर टाइप थे: batch extraction, multiple extraction, counter current extraction and continuous extraction. इनमें से जो पहले टाइप्स था batch extraction, इसको हमने इस वीडियो में डिस्कस किया था और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे multiple Extraction. तो चलो डिस्कस करते हैं कि multiple Extraction क्या होता है। लेकिन इनसे पहले वीडियो में हमने distribution लॉ को डिस्कस किया था पिछले वाले लेक्चर में। distribution ratio हमारे पास बराबर होता है डी, जिसको हम डी से रिप्रेजेंट करते हैं कि डी हमारे पास distribution ratio बराबर होता है concentration of solute in organic layer in concentration of solute in inorganic layer. For example इसको मैं ऐसे रिप्रेजेंट करता हूँ, ठीक है, और इसमें मैं अगर इस रेड वाले को रिप्रेजेंट करूँ तो ये हमारे पास solute पार्टिकल होगा। यानी मेरे पास ऊपर वाले को हम कहते हैं मोस्टली ऑर्गेनिक, जिसको मैं ओ से रिप्रेजेंट करता हूँ, और नीचे वाला को मैं डब्ल्यू से वाटर, यानी इनऑर्गेनिक Solvent जो मोस्टली हम इस्तेमाल करते हैं वो हम वाटर इस्तेमाल करते हैं। तो हमारे पास जो रेशो होता है, यानी ये हमारे पास क्या है, ये रेड वाला, ये रेड वाला हमारे पास है solute पार्टिकल, solute पार्टिकल, यानी हमारे पास जो solute है ऑर्गेनिक लेयर में और जो वाटर में है, इन दोनों के रेशो को हम distribution ratio कहते हैं, जिसको हम डी से रिप्रेजेंट करते हैं। अब पिछले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि जिस solute का distribution ratio ज़्यादा होता है, इसके लिए हम जो Solvent extraction के टाइप है batch extraction वही इस्तेमाल करते हैं। और distribution ratio ज़्यादा का मतलब क्या है, distribution ratio आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि distribution ratio जो ऑर्गेनिक लेयर में जो solute की कंसंट्रेशन है अगर वो ज़्यादा है तो इसका distribution ratio हमारे पास ज़्यादा होगी, ठीक है। तो इसी तरह इसका अगर हमारे पास ये एक सेपरेटिंग फनल है, अगर ये हमारे पास एक सेपरेटिंग फनल है, यहाँ पर हमारे पास स्टॉपर लगा होता है, यहाँ पर हमारे पास कॉर्क क्या प्रेजेंट होता है, या यहाँ पर भी मैं सिंपल अगर कहूँ कि स्टॉपर लगा होता है, तो हम पहले क्या करते हैं कि यहाँ पर ये हमारे पास सेपरेटिंग फनल है, तो जो batch extraction में हम जो सेपरेटिंग अपरेटस इस्तेमाल करते हैं वहाँ पर भी हम सेपरेटिंग फनल इस्तेमाल करते हैं, और जो multiple Extraction होता है यहाँ पर भी हम सेपरेटिंग फनल इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि multiple Extraction occur in a separating funnel, multiple extraction occur in the separating separating funnel. यानी जो batch extraction है और multiple Extraction है, इन दोनों के लिए हम जो सेपरेटिंग अपरेटस इस्तेमाल करते हैं वो हमारे पास सेपरेटिंग फनल है। तो ये हमारे पास एक सेपरेटिंग फनल है। मैं distribution ratio की बात करता हूँ कि पहले हम इसमें वाटर डाल देते हैं, यानी अगर मैं इसमें वाटर डाल दूँ तो ये हमारे पास वाटर, एक लहर वाटर का बनेगा। फिर हम ऐसे करते हैं कि इसमें हमारे पास solute यानी ये हमारे पास वाटर है जिसको हम मोस्टली क्या कहते हैं, इनऑर्गेनिक Solvent भी कहते हैं, जो हम वाटर इस्तेमाल करते हैं। और इसमें हमारे पास क्या प्रेजेंट है, इसमें हमारे पास solute पार्टिकल, यानी इस ब्लैक को, आ, को मैंने रिप्रेजेंट किया है solute, यानी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी हमारे पास कितने हैं, आठ solute पार्टिकल है। इसके बाद हम इसमें क्या डाल देते हैं, ऑर्गेनिक Solvent डाल देते हैं, यानी ये हमारे पास क्या हो गया, फॉर एग्जांपल ये हमारे पास ऑर्गेनिक Solvent हो गया। तो जब हम इसके बाद हमने इस स्टॉपर को ऑन किया और इसमें हमने ऑर्गेनिक लेयर डाल दिया, तो यहाँ पर जो solute पार्टिकल प्रेजेंट है ये यहाँ से मूव करेगा इस ऑर्गेनिक लेयर में। ये हमारे पास क्या है, ऑर्गेनिक लेयर है जिसको मैंने ओ से रिप्रेजेंट किया। तो जब ये solute पार्टिकल फॉर एग्जांपल अगर मैं कहता हूँ कि इसमें से दो पार्टिकल इस नीचे लेयर से इस ऊपर लेयर में चले गए, तो यहाँ पर इसका distribution हो गया। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो ऑर्गेनिक लेयर में solute की distribution कम है और वाटर में solute की distribution ज़्यादा है, तो मीन distribution ratio हमारे पास कम है। तो जब distribution ratio कम होता है किसी भी एक solute का, तो इसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं multiple Extraction, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पर अगर मैं कहूँ कि इस सारे पार्टिकल यानी इन आठ पार्टिकल में से छह पार्टिकल इस ऑर्गेनिक Solvent में चले जाते हैं और दो हमारे पास इस वाटर में रहते हैं, तो फिर यहाँ पर distribution ratio ज़्यादा होता है और इसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं batch extraction, जिसको हम पिछले लेक्चर में डिस्कस किया है, ठीक है। तो यहाँ पर चूंकि हमारे पास solute का जो पार्टिकल है इसका distribution ऑर्गेनिक लेयर में कम है, तो इसकी वजह से जो distribution ratio है वो कम है और इसी वजह से हम इस्तेमाल करते हैं multiple Extraction. और ये भी इस सिंपल इस batch extraction है, लेकिन हम उसको ज़्यादा यानी दो या तीन या चार मरतबा करते हैं, यानी इसलिए है उसको multiple Extraction करते हैं और इसको also called multiple batch extraction, also called also called multiple batch extraction.
इसको हम multiple batch extraction भी कहते हैं, क्योंकि ये batch extraction हम करते हैं लेकिन तीन या चार स्टेप में करते हैं, और जब हम डिफरेंट स्टेप यानी ज़्यादा स्टेप में करते हैं तो इसी वजह से उसको multiple Extraction कहते हैं। इसका जो मेथड है, जो प्रोसीजर है, ये भी सेम है जिस तरह batch extraction में है। तो मैं डायग्रामेटिकली उसको ड्रा करता हूँ, और अगर आप प्रोसीजर लिखना चाहते हैं तो आप उस batch extraction से आप लिख सकते हैं। फर्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, प्रोसीजर जब हम लिखते हैं, और अगर मैं कहूँ कि इसका प्रोसीजर हमारे पास प्रोसीजर हमारे पास क्या होगा, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या लेना है, सेपरेटिंग फनल, यानी multiple Extraction भी हमारे पास एक सेपरेटिंग फनल में होता है। यानी मैंने यहाँ पर एक सेपरेटिंग फनल ले लिया, जिस तरह मैंने यहाँ पर लिया था। इसमें मैंने सबसे पहले इनऑर्गेनिक Solvent डाल दिया, जिसमें हमारे पास प्रेजेंट है solute पार्टिकल, ठीक है। इसमें हमारे पास अगर प्रेजेंट है इसी तरह जिस तरह मैंने यहाँ पर लिखा है एट पार्टिकल। आपको क्या करना है, फर्स्ट स्टेप में आपको करना है कि आपको एक सेपरेटिंग फनल लेना है। इसके बाद जो पहला स्टेप होगा, सेपरेटिंग फनल लेने के बाद आपको इसमें डालना है ऑर्गेनिक Solvent, यानी ये जो आपको ब्लू वाला नजर आ रहा है ये हमारे पास इनऑर्गेनिक Solvent है। इनऑर्गेनिक Solvent मोस्टली हम वाटर इस्तेमाल करते हैं, जिसको मैं डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करता हूँ, ठीक है। अब इसमें जो solute पार्टिकल है वही प्रेजेंट है। अब हम चाहते हैं कि इसमें से जो solute पार्टिकल है उसको एक्सट्रैक्ट करें, तो इसके लिए हम यहाँ पर डालते हैं इनऑर्गेनिक Solvent. और इनऑर्गेनिक Solvent आप ईथर इस्तेमाल करते हैं, बेंजीन इस्तेमाल करते हैं, सी सी एल फोर इस्तेमाल करते हैं, किसी भी आप अच्छे से अच्छे ऑर्गेनिक Solvent जो इस अकॉर्डिंग टू इस solute हो, यानी इस solute इसमें डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हो, यानी इसमें डिजॉल्व हो रहे हो, तो ये हम इस्तेमाल करते हैं। तो इसमें आपको ऑर्गेनिक Solvent डालना है। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर ऑर्गेनिक Solvent डाल दिया, और जब हमने ऑर्गेनिक Solvent डाल दिया तो इसके बाद जो थर्ड स्टेप है, आपको पता है कि batch extraction में थर्ड स्टेप में क्या होता था कि जो solute पार्टिकल होता था उस वाटर से सारे का सारे ऑर्गेनिक लेयर में जाते थे। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि हमारे पास जो distribution ratio कम होता है तो इन आठ पार्टिकल में से मैं अगर फॉर एग्जांपल दो पार्टिकल यहाँ पर आते हैं तो जो बाकी रह जाते वो हमारे पास इस वाटर में रह जाते हैं। ये ऊपर वाला हमारे पास ऑर्गेनिक Solvent है जिसको मैंने ओ से रिप्रेजेंट किया है, ठीक है। अब यहाँ से दो आप मिटाए, हमारे पास छः रह गए। तो ये हमारे पास था पहला Extraction, यानी ये अगर मैं यहाँ से रिप्रेजेंट करूँ तो ये हमारे पास था पहला Extraction. अभी इसके बाद सिंपल आपको यहाँ पर जो मैंने कहा कि यहाँ पर आप बीकर ले, टू बीकर ले, ठीक है।
टू बीकर लें, इस स्टॉपर को ऑन करें। जब आप इस स्टॉपर को ऑन करें तो वाटर एक बीकर में आता है, ठीक है। ये अगर मैं कहता कि ये हमारे पास वाटर है और दूसरा जो रेड वाला है जो ऑर्गेनिक Solvent, ऑर्गेनिक Solvent आपको इस बीकर में अलाइदा करें। इन ऑर्गेनिक लेयर में हमारे पास two solvent, two solute particle present है और इसमें हमारे पास solute पार्टिकल की तादाद कितनी है, सिक्स है। अब क्या होता है कि ये हमारे पास चूंकि ऑर्गेनिक है और ये हमारे पास मोस्टली वाटर है, तो वाटर से हम इस solute को अलाइदा नहीं कर सकते, सेपरेट नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पर जो हमारे पास ऑर्गेनिक Solvent है इनसे हम इजीली इस solute पार्टिकल को सेपरेट कर सकते हैं। वो कैसे? वो ऐसे कि हम इसको हीट देंगे और जब हम इसको हीट देंगे तो आपको पता है कि ऑर्गेनिक Solvent मोस्टली वोलेटाइल होता है, तो हीट से इसका जो ऑर्गेनिक Solvent वो ये वोलेटाइल होगा, वेपर में कन्वर्ट होगा और solute पार्टिकल हमारे पास सेपरेट, हम उसको अलाइदा करते हैं, सेपरेट कर देते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास पहला स्टेप था, यानी पहला batch extraction था। अब चूंकि ये multiple Extraction है, बार बार यहाँ तक, यहाँ पर हमारे पास जो सिक्स पार्टिकल है हम चाहते हैं कि इसको भी सेपरेट करें, तो इसके लिए हम एक और सेपरेटिंग पैनल लेते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने एक और सेपरेटिंग पैनल ले लिया। पहली तरह यहाँ पर स्टॉपर लगा होता है, यहाँ पर भी स्टॉपर लगा होता है। पहला स्टेप में आपको वाटर लेना है। यहाँ पर आपने जो वाटर लिया है जिसमें solute पर, इसको आपने उठाना है और यहाँ पर रखना है, यानी ये हमारे पास वाटर है जिसमें हमारे पास कितना क्या मौजूद है, ये सिक्स पार्टिकल मौजूद है। तो फर्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, ये हमारे पास आएगा इस सेपरेटिंग पैनल में, और इस सेपरेटिंग पैनल में अब हमारे पास जो solute पार्टिकल है इसकी तादाद हमारे पास कितनी है, सिक्स है, ठीक है। इसके बाद आपको ऑर्गेनिक Solvent डाल देना है। जब आप इसमें ऑर्गेनिक Solvent डाल देते हैं तो ये ऊपर इस तरह एक दूसरा लेयर बना देता है। अब आपको क्या करना है कि जब आप इस ऑर्गेनिक लेयर को डाल देते हैं तो फिर इस इन इन solute में से और दो ऊपर आ देते। जब और टू पार्टिकल इस वाटर से इस ऑर्गेनिक लेयर में आते हैं तो हमारे पास फोर रह जाते हैं। फॉर एग्जांपल टू यहाँ से फिर आए, फिर आपको इसको सेपरेट करना होगा, टू बीकर लेना होंगे। मैंने पहले कहा कि जो distribution ratio कम है तो इनमें से कम solute इस वाटर से इस ऑर्गेनिक लेयर में आते हैं और बाकी वाटर में रह जाते हैं। तो फिर यहाँ पर वही फिनोमिना, यहाँ पर हमारे पास solute पार्टिकल की तादाद ज़्यादा है वाटर में और जो मोस्ट है हमारे पास जो हमारे पास जो ऑर्गेनिक है इसमें तादाद कम है। तो फिर आपको क्या करना है, फिर वही तरीका, इसको आप हीट देना है, इससे आप उसको इजीली सेपरेट कर सकते हैं ऑर्गेनिक Solvent से, लेकिन फिर आप वाटर से उसको सेपरेट नहीं कर सकते। तो इसके लिए आप एक और एक अलग सेपरेटिंग पैनल लेते हैं।
इस तरह हम एक और सेपरेटिंग फनल लेना है, यहाँ पर स्टॉपर लगा होता है दोनों साइड्स। पहले स्टेप में आपने इस ये वाटर यहाँ पर जिसमें solute पार्टिकल प्रेजेंट, इसको आपको यहाँ पर डालना है, ठीक है। यहाँ पर आएगा इस ये वाटर जिसमें हमारे पास प्रेजेंट है पोर solute पार्टिकल। अब क्या होगा कि इसके बाद आप जो ऑर्गेनिक Solvent डाल देते हैं यहाँ पर, तो इन solute में से टू पार्टिकल फिर इस, इस ऑर्गेनिक लेयर में आते हैं। ये हमारे पास ऑर्गेनिक लेयर है, इन चार में से फिर टू यहाँ पर आएगा, फिर आप यहाँ पर टू बी कर लेंगे। वही सेम तरीका, वही प्रोसीजर आपको फॉलो करना होगा, इस तरह पहले मैंने डिटेल के साथ डिस्कस किया था, ठीक है। आपको वैसा ही करना है क्योंकि ये multiple Extraction है, multiple स्टेप में होता है, इसलिए आपको एक ही तरीका बार बार दोहराना पड़ता है पड़ता है। तो यहाँ पर हमारे पास टू solute पार्टिकल रह जाते हैं, यहाँ पर भी हमारे पास टू solute पार्टिकल रह जाते हैं। अब वही तरीका जिस तरह आपको यहाँ इस, इसको हीट दिया था, यहाँ पर भी आप हीट दे। जब आप उसको हीट दे देते हैं तो इस हीट दे देते हैं तो यहाँ पर जो Solvent होता है ऑर्गेनिक, ये इवापोरेट हो जाता है। और जब ये इवापोरेट हो जाता है तो आप सैंपल आपने solute क्या किया, अलाइदा किया। इसके बाद यहाँ पर जो जो टू रह जाता है, यहाँ पर आपको फिर एक आवर से एक और batch extraction करना होगा, यानी ये multiple batch extraction, इसलिए हम उसको कहते हैं कि यहाँ पर हम बार बार batch extraction करते हैं। और सेपरेटिंग फनल, यहाँ पर स्टॉपर, यहाँ पर भी स्टॉपर लगा होता है। पहले स्टेप में आप इसको उठाना है, यहाँ पर डालना है। जब आप यहाँ पर डाल देते हैं तो यहाँ पर हमारे पास जो वाटर होता है, इसमें solute की जो क्वांटिटी होता है ये तादाद में टू होता है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसमें ऑर्गेनिक Solvent डाल देना है। जब आप ऑर्गेनिक Solvent डाल देते हैं तो इन दोनों में से फॉर एग्जांपल एक ऊपर आ देते, यानी इनमें से अगर एक ऊपर आते हैं तो ये एक नीचे रह जाता है, क्योंकि distribution ratio हमारे पास कम है। तो distribution ratio अगर कम है तो इनमें से एक ऊपर इस ऑर्गेनिक लेयर में आएगा और इस तरह वाटर में रह जाएगा। और इस तरह आप फिर इसको टू बीकर लेना है और इसको सेपरेट करना है। तो इसलिए यहाँ पर ये हमारे पास एक batch extraction हुआ, ये हमारे पास दूसरा batch extraction हुआ, ये हमारे पास तीसरा batch extraction हुआ और ये हमारे पास चौथा batch extraction हुआ। तो इसलिए इस वजह से इसको हम called also called multiple batch extraction, यानी इसको हम multiple batch extraction भी कहते हैं, ठीक है। और ये उन solute के लिए बेस्ट है जिसका distribution ratio हमारे पास कम हो। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं ये point, multiple batch extraction is best for those solute which have smaller distribution distribution ratio. ठीक है, तो ये था हमारे पास multiple Extraction. इसके बाद हम इंशाल्लाह काउंटर करंट Extraction को डिस्कस करेंगे। तो जो लोग इस चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you.